अनू में दोनों समुदायों के बीच में आज फिर से बैठक होगी धिवानी के स्पी नरेंद्र बिजारणिया को अतरिक दिजमेदारी दी गई है प्रेशासा ने दोनों पक्षों से शांती कायम रखने की अपिनी है तो दोनों समुदायों के बीच में आज बैठक होगी और कोशिश यही कि जो संप्रदाइक सौहार्ध है उसको कायम रखा जाए दोनों पक्षों से मिलकर बात करके शान्ती बहाली का रास्ता निकाला जाएगा भिवानी के स्पी नरेंद्र बिजारणिया को अतरिक्त जम्यदारी दी गई है प्रशासन ने दोनों पक्षों से शान्ती विवस्था कायम रखने की अपील की है तो कल भी दोनों समुदायों के बीच बैचक हुई थी और दोनों के बीच सोहार्द कायम करने की ये कोशिश और उसी के तहट आज एक बार फिर से दोनों पक्षों के लोगों को बिठा कर बातचीत की जाएगी किस तरह से एक बार फिर से भू में शान्ती कायम हूँ उस पर काम किया जाएगा भिवानी के इसकी रदेंद्र बिजारणिया को अतरित्र जमेदारी दी गई है कि इसी बीच प्रिशासर लगातार यह अपील कर रहा है सभी से कि कल जिस तरह के हालात बने वो दुबारा ना दोहराए जाए जाए पूरी तरह से शांती पहली की कोशुश कानून व्यवस्था बनाए रखने की पुर्जोर कोशिश प्रिशासर की तरफ से और सभी नागरिकों से भी यह अपील कानून व्यवस्था काइम रखने में मदद करें कि दोनों समुदायों के बीच में मध्यस्ता करके शांती बहाली की कोशिश की जाएगी कानून व्यवस्था कानून कानून